गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो सब लोग यार? तैयारी और पढ़ाई कैसी चल रही है, जल्दी से बताओ। अब यार देखो, Puzzles को हमने काफी टाइम तक, काफी दिनों तक, काफी लंबी लंबी चर्चा करी थी। एकदम बेस्ट से बेस्ट सवाल हमने यहाँ पे live class में करे थे यार। ऐसा अब लेवल ऐसा कुछ नहीं बचा है कि यार अब आप किसी भी क्वेश्चन को टच नहीं कर सकते, किसी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि अब लेवल इतना हमने ऊपर उठा दिया है कि अब जो हल्के हल्के जो सवाल हैं वो तो यार आप ऐसे करोगे, ये इधर किया, ये इधर किया, हो गया, आगे बढ़ गए, बिल्कुल हवा में, बिल्कुल हवा में। और मैं इसीलिए आज आपके लिए लेके आया हूं क्या, जो प्रीवियस ईयर्स में, जो प्रीवियस ईयर्स में आपके रेलवेज में, आपके एनटीपीसी में, आपके ग्रुप डी लेवल पे, बैंक में जो क्लरिकल लेवल के एग्जाम्स होते हैं वहां पे, उनके जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पे आज आपके लिए लेके आया हूं। प्रीवियस ईयर्स में आप जब आप देखोगे, जब आप खुद सॉल्व करोगे उन्हें, तो आपको मालूम चलेगा यार कि मैंने आपको कहां तक पढ़ाया है और क्वेश्चन असलियत में आ कैसे रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन इसी लेवल के होंगे, लेकिन हाँ आपका लेवल एक सेट कर दिया है, प्रैक्टिस आपको वहां तक ही करनी है, क्योंकि आप कोई भी exam दोगे आपको सरप्राइज होने के लिए तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनर का कोई ठिकाना तो है नहीं, एग्जामिनर आपको सरप्राइज कर देगा। तो इसीलिए हम पहले ही प्रिपेयर्ड हो चुके हैं। वो पहले प्रिपेयर्ड हम हुए कैसे? क्योंकि हमने live class में ही यार हमने सारे टफ से टफ सवाल यहीं पे कर लिए हैं यार, यहीं पे live class में करें। कहीं पे सोचने से हमें ज़्यादा जरूरत पड़ गई, कहीं पे केसेस ज़्यादा बन रहे हैं, तो जो भी चीज़ें हैं वो हमने live class में हमने देख ली है। अब live class में जब आप एकदम निखर चुके हो, जब आप एकदम निखर चुके हो, अब हमारा काम क्या है? अब हमारा काम है ये कि हम कि हम प्रीवियस ईयर्स का एनालिसिस भी कर लें कि यार असलियत में सवाल किस तरह से आ रहे हैं और हम एक अच्छे लेवल पे पहुंच गए हैं। अगर इसके ऊपर इससे टफ सवाल भी अगर आते हैं तो हम आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। हाँ या ना? हाँ या ना? बात क्लियर है यार? पक्की बात है, ठीक है। अब ध्यान दो, आज है लेक्चर नंबर टेन हमारे Puzzles का और आज ये आखिरी लेक्चर है। तो कल से अब हम क्या पढ़ेंगे? कल से हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे। उस टॉपिक की फरमाइश किसकी होगी? उस टॉपिक की फरमाइश होगी आपकी, ना कि मेरी। आप जो बता दोगे उसी को शुरू कर देंगे यार, नहीं बताओगे तो फिर मैं अपने हिसाब से शुरू करूंगा, ठीक है। या तो बता दो कि सर ये पढ़ा दो तो मैं पढ़ा दूंगा, नहीं बताओगे तो फिर मैं अपनी मर्जी से पढ़ाऊंगा, है कि नहीं? ठीक है, सब लोग रेडी हैं? बहुत अच्छी बात है। शुरुआत हम करते हैं हमारी मोटिवेशन लाइन से, और कब तक करेंगे? जब तक ये Batch चलेगा, जब तक मैं यहाँ पे आ रहा हूं, एक मोटिवेशन लाइन आपके लिए हमेशा रहेगी ताकि आपके अंदर एनर्जी भरपूर रहे। क्या लिखा है? आपका अपना वक्त नहीं दौर आएगा, अपना वक्त नहीं दौर आएगा। एक मूवी आई थी, अपना टाइम आएगा, टाइम नहीं यार, एक दौर आएगा अपना। यानी कि, यानी कि दौर मतलब पता है क्या होता है? जैसे अभी आप लोगों ने देखा होगा, जैसे मोदी जी हैं, मोदी जी का एक दौर चल रहा है, चल रहा है या नहीं चल रहा है? सच सच बताओ यार, मोदी जी का एक दौर चल रहा है कि नहीं चल रहा है? उनका टाइम थोड़ी आया था, उनका दौर ही आ गया है। और वो दौर भी इस तरह का आया है कि वो सबको ले उड़ा है, सबको ले उड़ा है। उनकी, उनके जो प्रतिद्वंदी थे उनके ऊपर जो नेगेटिव कमेंट्स करते थे, अब वो भले ही करते रहे, उनसे अब मतलब ही नहीं, क्योंकि अब वो एक लेवल उन्होंने सेट कर दिया है। तो आपका भी एक दौर आएगा, कब आएगा? जब आप live class में रोज बने रहोगे, रोज प्रैक्टिस करोगे, रोज डाउट यहीं पूछ लोगे और फिर रोज सो जाओगे चुपचाप, ठीक है। तो शुरू करते हैं यार प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन का एनालिसिस। हम्म, पढ़ो भाई, तीन लाइन का सवाल है, हम कितने लाइन का कर चुके हैं? हम आठ, दस, बारह, पंद्रह लाइनों का सवाल कर चुके हैं। तीन लाइनों के सवाल में आपको भी लगेगा कि सर यार ये क्या ही करवा रहे हो, पर देखो करवाना जरूरी है। क्यों? क्योंकि एनालिसिस प्रीवियस ईयर्स का काफी इंपॉर्टेंट है, आप उसको हल्के में कभी नहीं ले सकते, है ना। चलो पढ़ो यार, P Q R S T are comparing their weights. भाई पांच लोग हैं, पांच तरह के वेट्स होंगे, कोई मोटा होगा कोई पतला होगा, जो भी बात है वो देखी जाएगी। Q is lighter than only S. देखो हमारा जो प्रोसीजर था ना वो कभी नहीं बदलेगा, भले क्वेश्चन इजी हो टफ हो, हमें हमारा जो प्रोसीजर है वो हमेशा सेम रहेगा। क्या है देखो, एक दो तीन चार पांच, पांच लोग हैं, ठीक है। सिमिलरली एक दो तीन चार पांच, ठीक है, पांच लोग हैं, ठीक है। क्या कह रहा है? Q is lighter than only S, यानी कि S और Q का यहां आना कंपलसरी है, इसका आप कुछ और नहीं कर सकते, कोई ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है कि यार दूसरा केस हमारा बन सकता है, आप लोग भी जानते हो, क्योंकि Q सिर्फ और सिर्फ S से ही छोटा है, सॉरी S से ही हल्का है, लाइटर है ना, लाइटर मतलब हल्का। अगर Q सिर्फ S से ही हल्का है, Q सिर्फ S से ही हल्का है, तो हमें क्या मालूम होगा, होना चाहिए? हमें ये मालूम होना चाहिए कि Q और S ऊपर नीचे ही होंगे। बात क्लियर है, ठीक है। R is not the lightest, यानी कि R यहां तो नहीं आ सकता, तो आप R को यहां के लिए एलिमिनेट कर दो, आप R को यहां के लिए एलिमिनेट कर दो, ताकि कंफ्यूजन ही नहीं होगा। आपको पता होगा कि R यहां नहीं रख सकता, ये दो जगह मेरे पास बची है, मैं रख दूंगा कहीं भी जहां जगह बचेगी, ठीक है। The weight of heaviest person, sorry ये एक क्लू रह गया, P is heavier than R but lighter than Q। अब यार P is heavier than R, यानी कि P is heavier than R but lighter than Q, हाँ है ना, हाँ है ना। P is heavier than R but lighter than Q, R is not the lightest. अब यार ये बताओ अब क्या किया जाए, अब क्या किया जाए, अब क्या करें, अब क्या किया जाए? P Q R S T are comparing their weights, बहुत अच्छी बात है। P Q R S T हमें पांच लोग ही बना दी। Q is lighter than only S, बहुत बढ़िया। R is not the lightest, यानी कि R आप यहां नहीं रख सकते, R आप यहां नहीं रख सकते। P is heavier than R, P is heavier than R but lighter than Q, यानी कि P आर टी। एक यही एक ऐसी संभावना है जो हमारे पास निकल के आती है। क्यों निकल के आती है? क्योंकि यार देखो आर और आप सोच सकते हो सर आर तो मैं यहां रखूंगा, लेकिन आपने यहां पे पहले ही आर को कैंसिल आउट कर दिया है, आपने पहले ही आर को यहां पे कैंसिल आउट कर दिया है, तो इसीलिए मैंने यहां पे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था कि यार आर यहां नहीं बैठ सकता। फिर मैंने आपको वापस पढ़ के बताया कि यार किस तरह से सेंटेंस फ्रेम हो रखा है। तो आपके पास जो केस बना है वो यार ये बना है, वो एक ही, दोनों, दोनों केसेस एक ही है, दोनों केसेस एक ही है, ठीक है। आगे चलो, अब आपको कुछ वेट्स की भी जानकारी दी हुई है। क्या जानकारी दी हुई है? The weight of heaviest person is 84 kgs। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ये कितने किलो का है? आप बोलोगे सर ये तो 84 किलो का है। मैंने कहा ठीक है यार। The weight of second lightest person is 46 KG, ठीक है। अब ध्यान दो, पता है इनमें आप पजल को आपने सॉल्व कर लिया, लेकिन अब आप जो इनके सवालों की जो फ्रेमिंग है वो एक सवाल में आपको फ्रेम करके बताता हूं कि किस तरह का वो सवाल आपके से पूछ सकता है। ध्यान देना, कौन कौन से थे, आर और एस के वेट हमें गिवन है। अब ध्यान देना, ठीक है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से exam में आएगा, what can, what can be the possible, what can be the possible weight, possible weight of Q, ठीक है, Q। ऑप्शंस मैं आपको कुछ इस प्रकार देता हूं। हम्म, पहला ध्यान देना 50 केजीज, सेकंड ऑप्शन यहां पे कितना था, 46 था ना, ठीक है, ठीक है। थर्ड ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन, हम्म, बताओ भाई, what can be the possible weight of Q। Q का पॉसिबल वेट क्या हो सकता है? आपको फिगर नहीं बताना, आपको बताना है कि पॉसिबिलिटी किसकी। भाई पॉसिबल का मतलब क्या है, यहां मैंने पॉसिबल जो लिखा है ना उसका मतलब क्या है, पॉसिबल का मतलब है पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, संभावना कहते हो या नहीं कहते?
संभावना कि यार क्यू का वेट क्या हो सकता है आपके अनुसार। आप बोलोगे सर आप एक बार वापस पजल दिखाओ हमें। मैंने कहा लो यार, हाथों हाथ दिखा दी। क्यू कहां पर है? आर और एस के बीच में है। 46 किसका वजन है? आर का। एस का वेट कितना है? 84 केजी। यानी कि ये तो बात जाहिर है, ये तो बात जाहिर है कि क्यू का वजन 46 से बड़ा होगा, 84 से कम होगा। 46 से बड़ा होगा, 84 से कम होगा। 46 से बड़ा गलत, 84 से छोटा गलत, गलत, 50 किलो आंसर सही है। तो इस तरह का सवाल आपसे पूछने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं अगर वो वेट्स की बात करता है, वो अगर हाइट की बात करता है तो वेट की जगह वो हाइट दे देगा कि 100 सेंटीमीटर है, 200 सेंटीमीटर है। तो बताओ भाई पॉसिबल हाइट क्या हो सकती है? जरूरी नहीं कि क्यू का वजन 50 किलो ही होगा, अगर मैं इसको 51 भी करता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, ये इक्यावन किलो का भी हो सकता है। ठीक है, बात समझ में आ गई है। चलो यार अगले सवाल की तरफ। क्या लिखा है? A B C D and E are living in the building of 5 floors number 1 to 5, not necessarily in the same order. यानी कि 5 लोगों की बिल्डिंग है, 5 लोगों की बिल्डिंग है। हमने जब सवाल करे थे, हमने 6 माले 2 फ्लोर, यानी कि 12-12 लोगों को भी बिठाया हुआ है, 10 लोगों का भी हमने घर बनाया हुआ है। ये बात कर रहा है किसकी यार? ये बात कर रहा है हमारी सिर्फ और सिर्फ 5 लोगों की बिल्डिंग की। तो ध्यान देना, 5 लोगों की बिल्डिंग की बात कर रहा है तो 5 लोग यार पहले बना भी लो। 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। सबसे पहला काम आपको यही करना है, ठीक है। इस चीजों में कोई संकोच होना भी नहीं चाहिए और ना ही आप इस पर कोई एक्स्ट्रा टाइम दोगे कि सर इसको हम बनाए कि नहीं बनाए। नहीं, बनाना है, कंपलसरी है, बनाना ही बनाना है, ठीक है। D lives immediately above E, यानी कि जो हमारा डी है वो ई के इमीडिएटली अबव है। हमें पता नहीं है कि यार डी और ई है कहां पर, लेकिन हाँ ये जरूर पता होगा कि साथ साथ होंगे। बहुत बढ़िया। C lives immediately below B, अब हमें ये भी नहीं पता कि यार बी और सी कहां पर होंगे, तो यार ये भी हमें थोड़ी देर के लिए होल्ड पर रख दिया। E and C live on even numbered floor, अब यही तो हमें चाहिए था यार, यही तो हमें चाहिए था। देखो 4 5 माले हैं अपने पास, अपने पास कितने माले हैं? 5 माले हैं। अरे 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 काउंटिंग भी गलत कर रहे हैं बताओ। अरे यार काउंटिंग तो गलत मत करो, क्यों? आप ये तो बोलोगे सर काउंटिंग तो गलत मत करो यार, ठीक है यार, माय मिस्टेक माय एलोपॉजी, ठीक है ध्यान दो। 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। सी लिव्स इमीडिएट, अच्छा सॉरी ये बात था ना, E and C lives on even number floor.
बता दो इवन नंबर फ्लोर कौन कौन से हैं? आप बोलोगे सर अगर पांच माले की बिल्डिंग है तो एक दो तीन चार पांच माले हैं। इवन नंबर कौन कौन सा है? दो और चार, यानी कि ई और सी दो और चार में से ही कहीं बैठे होंगे, हाँ या ना? थम्स अप कर दो, हाँ या ना? आप बोलोगे सर बिल्कुल सही बात है। तो यार एक बार मैंने क्या किया, ई को मैंने यहाँ बिठा दिया, एक बार मैंने ई को यहाँ बिठा दिया, एक बार सी को यहाँ बिठा दिया, एक बार सी को यहाँ बिठा दिया, हाँ या ना? हाँ या ना? रेडी? ठीक है, आगे चलो। सी के जस्ट ऊपर कौन है? बी। सी के जस्ट ऊपर कौन है? बी। डी के जस्ट नीचे कौन है? ई। डी के जस्ट नीचे कौन है? ई। उसके बाद देखो, A does not live immediately below E. A यहां पे आएगा, ए यहां पे आएगा, ये केस एलिमिनेट हो गया, ये केस बच गया। क्यों बच गया? क्योंकि अब ये कह रहा है कि आपका जो ए है वो ई के इमीडिएटली बिलो नहीं हो सकता, इन एनी केस नहीं हो सकता, हाँ या ना? आप एग्री करते हो इस बात से? एग्री करते हो इस बात से? ठीक है। तो केस हमारे पास क्या बना? ये वाला हमारे पास फाइनल आंसर आया है डी ई बी सी, यानी कि इस ऑर्डर में, इस ऑर्डर में पांच लोग उस बिल्डिंग में रह रहे हैं, जिसमें टॉप फ्लोर पे कौन रहता है? डी। ग्राउंड फ्लोर पे कौन रहता है? हमारा ए। बीच में सी बी ई रहते हैं, हाँ है ना? बात क्लियर है यार यहाँ तक? भाई बात यहाँ तक क्लियर है तो आगे चलें यार, बोलो यार, बात यहाँ तक क्लियर है? नोट कर लो एक बार, तब तक थोड़ा सा जलपान कर लेते हैं। हाँ भाई जलपान कर लिया जाए। हम्म, कोई दिक्कत है तो पूछ लो, कोई दिक्कत है तो पूछ लो यार। हम्म, पक्का आगे चले? ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं यार। अगला सवाल कुछ इस प्रकार है, क्या है? फिर से पांच लोग, फिर से पांच लोग, five friends A B C D and E are comparing their heights. देखो पहले पांच दोस्त अपनी वजन नाप रहे थे, अब वो हाइट नाप रहे। वेरिएबल्स बदलेगा लेकिन तरीका प्रोसीजर सेम रहेगा यार, तरीका प्रोसीजर सेम रहेगा, है ना? ठीक है, बहुत बढ़िया। Five friends A B C D and E are comparing their heights. C is taller than only one person. C is taller than only one person. एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच। हम्म, C is taller than only one person. तो क्या मैं सी को यहां पे रख सकता हूं बिना कुछ सोचे और समझे? बिना कुछ सोचे और समझे सी को मैंने यहां रख दिया। सब लोग एग्री करते हो? थम्स अप कर देना एक बार। हम्म, E is neither the tallest not the shortest, यानी कि ई यहाँ नहीं, यहाँ पे नहीं। तो देखो ई के लिए आप यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते हो, ताकि आपको क्लियर रहेगा कि आप ई को यहाँ तो नहीं रख सकते, कहीं आप गलती से रख नहीं दो तो आपको दिख जाएगा कि अरे यार ये तो हमने गलत रख दिया, ये ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ई यहाँ भी तो नहीं हो सकता भाई, ई यहाँ भी नहीं हो सकता, ठीक है। कुछ और जगह देखेंगे ई की, ये दो जगह बचती है, यहीं पे कहीं होगा, ठीक है। There are two persons who are taller than A, who are taller than A, B is not the tallest, यानी कि, यानी कि B is not the tallest. अब ध्यान दो, बी और ई आपके पास बचे हैं, सॉरी डी भी बच रहा है ना, ठीक। अब ध्यान दो, डी, बी और ई हमारे पास बच रहे हैं, ठीक है। डी की कुछ कहानी है आपके पास? सर डी की कहानी तो हमारे पास है नहीं। आपको ये दिया हुआ है B is not the tallest, B is not the tallest, यानी कि बी यहां नहीं हो सकता, बी यहां नहीं हो सकता, ई भी यहां नहीं हो सकता। यहां पे किसका होना कंपलसरी है यार? यहां पे डी का होना कंपलसरी है, आप कुछ और कर ही नहीं सकते। ई यहां नहीं हो सकता, यहां पे बी आएगा। ई के लिए सिर्फ अब एक ही जगह बची है, वो कहां पे? सेकंड नंबर पे। यानी कि आपका जो हाईएस्ट पर्सन है, हमारा जो हाईएस्ट है, जिसकी हाइट सबसे ज्यादा है, वो कौन है? वो है यार हमारा डी। तो इसको एक काम करो, टॉलेस्ट लिखो यार, हाइट की बात हो रही है ना, तो इसको आप लिखो टॉलेस्ट। और सबसे छोटा, सबसे छोटा कौन है? तो आप बोलोगे सर वो है हमारा बी, शॉर्टेस्ट। बात क्लियर है यार? हाँ भाई बात क्लियर है, तो आगे चलें। बात क्लियर है तो आगे चलते हैं। इसमें भी वही बन जाएगा। तो ये केसेस क्या है, बन नहीं रहे ज़्यादा, तो अच्छी बात है, हमारा एक केस में काम हो गया। तो इसमें भी वही चीज़ें वापस आ जाएंगी, इसमें भी वही चीज़ें वापस आ जाएंगी, हाँ या ना? नोट कर लिया है सबने तो अपन आगे चलते हैं। नोट नहीं किया है तो बात अलग है, तो बताओ यार कि इसको क्या किया जाए इसका। हम्म, नोट कर लिया है तो अपन आगे चलते हैं। कर लिया सबने नोट? कोई दिक्कत है तो बताओ यार, कुछ चीज़ समझ में नहीं आई है या फिर कोई सोचता है कि सर ये ऐसे हो सकता है, ये ऐसे हो सकता है, तो एक बार बता भी दो। पक्का सब लोग समझ में आ गया है? थम्स अप कर दो एक बार यार, लाइक कर दो, सेशन को लाइक करना कोई नहीं भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना कोई नहीं भूलेगा, और अपने दोस्तों में शेयर करना भी कोई नहीं भूलेगा। ये तीन चीज़ें कोई नहीं भूलेगा। बादाम खाओ इन तीन चीज़ों को याद रखने के लिए, बादाम खाया करो रोज़।
बादाम खाया करो रोज। चलो अगला सवाल, A B C D E R comparing their heights, फिर से वो यार वो पांच लोग आ गए, फिर से वो हाइट कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। Only two people are taller than E. चलो अगर अब पांच लोगों की कहानी है तो फिर से अब हमारा काम तो नहीं बदल, बदल रहा है ना भाई, हमारा काम तो एज इट इज है। और मैंने आपको क्या बताया था, ये सारे क्वेश्चंस कौन से हैं जो प्रीवियसली एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो आप जान सकते हो कि यार एग्जाम्स में किस तरह के क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं, कौन से एग्जाम्स में हो रहे हैं। ये सब रेलवेज में आए हुए हैं, एनटीपीसी में आए हुए हैं, हमारे ग्रुप डी में, बैंक के क्लर्क में, सब जगह ऐसे ही सवाल आए रखे हैं, ठीक है। कितने लोग हैं यार, पांच लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, हाँ है ना, थम्स अप करो एक बार। हाँ सर सही लिख रहे हो, पांच लोग तो आपने सही बना दिए। Only two people are taller than E, यानी कि ई से बड़े सिर्फ और सिर्फ दो लोग हैं। तो यार ई से बड़े सिर्फ और सिर्फ दो लोग हैं, ई से बड़े सिर्फ और सिर्फ दो लोग हैं, ठीक है। C is taller than only one person, C is taller than only one person, ये भी बात क्लियर है कि सी सिर्फ एक ही आदमी से बड़ा हो सकता है, सी सिर्फ एक ही आदमी से बड़ा हो सकता है, हाँ या ना, हाँ या ना, फटाफट से बताओ भाई, हाँ या ना, थम्स अप जरूर जरूर करना यार, ठीक है। A is taller than B but shorter than D. देखो जब आपके पास ए, बी और डी तीनों ही चीजें नहीं है तो एक काम करते हैं, उसको साइड में लिख लेते हैं, A is taller than B but shorter than D. ये प्लेस करने का हमारे पास कोई जगह है, एक ही जगह है यार। आप बोलोगे सर एक ही जगह है, आप बोलोगे सर एक ही जगह है, इसका मतलब हमारे पास ये कौन हो गया सर, ये हो गया हमारा टॉलेस्ट आदमी, और ये कौन हो गया हमारा शॉर्टेस्ट आदमी, है ना। टॉलेस्ट कौन है, शॉर्टेस्ट कौन है, भाई बात क्लियर है, हाँ भाई बात क्लियर है। तो आप देख सकते हो कि यार प्रीवियस ईयर्स में किस तरह के सवाल आपसे बार-बार पूछे जा रहे हैं, आपसे बार-बार पूछे जा रहे हैं, है ना। तो यार हमारा Puzzles का जो टॉपिक था वो आज कंप्लीट होता है। अब Puzzles में सिर्फ एक ही काम बचा है आपके लिए, वो क्या है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। काफी ज्यादा क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे करवा दिए हैं, जितना हमारे पास टाइम मिलता है उतना मैं यहाँ पे आपको सवाल करवा देता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ इतने ही सवाल करने हैं, आपको अभी और सवाल करने हैं, अभी आपको और सवाल भी करने हैं। वो और सवाल आप घर पे प्रैक्टिस में करो। कोई दिक्कत होती है, कोई दिक्कत होती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर दिया करो। कोई भी दिक्कत होती है तो एक बार जब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दोगे तो मैं उसको रिजॉल्व करने के लिए बैठा हूँ, मैं उसको रिजॉल्व करने के लिए बैठा हूँ यार, ठीक है। तो अपना जो टेलीग्राम चैनल है sarkari naukari ki taiyari, उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ वहां पे जब मैं क्वेश्चन डालता हूँ तो आप लोग आंसर नहीं करते हो, मैंने आपको कितनी बार बोला है कि वहां पे भी क्वेश्चंस अपलोड हो रहे हैं। अगर वहां पे क्वेश्चंस अपलोड हो रहे हैं तो आप लोग उनका आंसर क्यों नहीं करते हो, ये बताओ। आप लोगों को उसका आंसर करना है, अगर आंसर आपको करना है तो आपको प्रैक्टिस बढ़ानी पड़ेगी यार, आपको प्रैक्टिस बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल पे फटाफट से जुड़ जाओ। sarkari naukari ki taiyari यही नाम है अपना, भाई जो अपन कर रहे हैं वही नाम रखेंगे ना यार, जो अपन कर रहे हैं वही नाम रखेंगे। यूट्यूब पे क्या नाम है? sarkari naukari ki taiyari, क्योंकि यहाँ भी हम वही चीजें कर रहे हैं। तो यूट्यूब प्लस टेलीग्राम दोनों पे जुड़ जाओ, पूरा कंटेंट आपको यहीं मिल जाएगा, कहीं और जाने की जरूरत है ही नहीं। और हाँ, कल से जो भी टॉपिक आपको पढ़ना है वो अब आप बता सकते हो कि सर आप ये टॉपिक पढ़ा दो, तो मैं उसी टॉपिक को पढ़ा दूंगा, मैं उसी टॉपिक को पढ़ा भी दूंगा, मैं उसी टॉपिक को पढ़ा भी दूंगा। बात क्लियर है यार? हाँ भाई बात क्लियर है। तो अपन आगे चलते हैं, बात क्लियर है तो आगे कहाँ चलेंगे भाई? आगे चलेंगे अब अपन छुट्टी की तरफ। आपकी छुट्टी हो चुकी है, घर जा सकते हो, घर जाओगे, लेकिन हाँ प्रैक्टिस कोई नहीं भूलेगा, प्रैक्टिस जरूर करो। मिलेंगे कल वही टॉपिक के साथ जो आप बताओगे, और अगर नहीं बताते हो तो मैं अपने हिसाब से फिर स्टार्ट कर दूंगा। फिर मत बोलना कि सर आपने ये क्यों पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, फिर मत बोलना। जो आपको पढ़ना है आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि सर ये बता दो, ये हमारा वीक है, इसको ज़्यादा प्रैक्टिस करवाओ, तो उसको अपन नंबर ऑफ डेज बढ़ा देंगे यार। प्रैक्टिस ही करनी है अपने को यहाँ पे, और कोई काम है नहीं अपना, अपने को बस प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। सब लोग कमेंट जरूर करना कि अगला लेक्चर कौन सा चाहते हो, अगला टॉपिक कौन सा चाहते हो, ठीक है। गुड बाय, मिलते हैं सुबह तड़के 9 बजे मंडे को किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.